हेलो दोस्तों, मैं अंजलि स्वागत करती हूं आपका CLASS TIME YouTube channel में। दोस्तों बात करेंगे महिला पर्यवेक्षक यानी कि फीमेल supervisor की जो भर्ती निकली है उसके बारे में। तो दोस्तों जो महिला पर्यवेक्षक की जो नोटिफिकेशन है वो कब आ गया था? थर्टीन फेब थर्टीन फरवरी को ही इसका जो नोटिफिकेशन है वो आ गया था। तो दोस्तों ये जो भर्ती है वो टोटल कितने पदों पर निकली है? तो टोटल 209 पदों पर ये जो भर्ती है वो निकाली गई है। तो देखिए इसके जो आवेदन है वो कब से स्टार्ट है, इसकी लास्ट डेट क्या है, कब इसका जो एग्जाम है वो करवाया जाएगा, सारा सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो बने रहे वीडियो के एंड तक। और अगर आप CLASS TIME YouTube channel पर नए हैं तो CLASS TIME YouTube channel को सब्सक्राइब कर पास में ही बेल आइकन है उसे प्रेस कर ऑल पर क्लिक कर दे ताकि ऐसे ही वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए जो महिला पर्यवेक्षक की भर्ती है बहुत ही अच्छी भर्ती है और बहुत ही अच्छी पोस्ट के लिए जो वैकेंसी है वो निकाली गई है। तो इसके जो आवेदन है वो आज से ही स्टार्ट है, यानी कि आज क्या है, 21 फरवरी, 21 फरवरी से ही इसके जो आवेदन है वो स्टार्ट हो गए हैं। तो अगर आप एलिजिबल हैं फॉर्म भरने के लिए तो ज़रूर ये फॉर्म भरें, बहुत ही अच्छी वैकेंसी है। इसके अलावा देखिए इसकी जो लास्ट डेट है वो क्या है, तो आप इस भर्ती के लिए जो फॉर्म है वो 21 मार्च 2024 तक ये जो फॉर्म है वो आप भर सकते हैं। 21 मार्च तक आप ये फॉर्म भर सकते हैं। इसके अलावा जो नेक्स्ट देखिए इसका जो एग्जाम है वो कब करवाया जाएगा, तो दोस्तों इसका जो एग्जाम है वो 13 जुलाई 2024 को इसका जो एग्जाम है वो कंडक्ट करवा दिया जाएगा। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा आपको इस भर्ती के लिए तैयारी का जो टाइम है वो मिल जाएगा, क्योंकि अभी फरवरी चल रहा है तो जुलाई तक आप इसकी अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हैं। इसके बाद देखिए इसमें योग्यता क्या रहने वाली है, यानी कि इसमें जो क्वालिफिकेशन है वो क्या रहने वाली है। तो दोस्तों अगर आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है, ग्रेजुएशन किया हुआ है प्लस RSCIT किया है तो आप इस भर्ती के लिए फॉर्म भर सकते हैं। तो अगर आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है और RSCIT का सर्टिफिकेट आपके पास है तो आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें जो सैलरी है वो क्या रहने वाली है, तो देखिए यहाँ पर लेवल 7 के अकॉर्डिंग इसमें आपकी जो सैलरी है वो दी जाएगी। इसके अलावा इसमें देखिए जो एज लिमिट है, आयु सीमा है वो क्या रहने वाली है, तो 18 से 40 इयर्स इसमें आपकी जो एज लिमिट है वो रहेगी। और अगर आप रिजर्वेशन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो इसमें आपकी जो आयु सीमा है उसमें आपको रिलैक्सेशन दिया जाएगा। इसके अलावा इसमें जो चयन प्रक्रिया है वो क्या रहने वाली है, तो सबसे पहले आपका इसमें होगा रिटन टेस्ट। फर्स्टली आपका इसमें रिटन टेस्ट होगा, सेकंड आपका इसमें रहेगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और then आपका इसमें लास्ट रहेगा मेडिकल examination. Next देखिए यहाँ पर इस ये जो भर्ती है इसमें फॉर्म भरने के लिए आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए। तो आपके पास टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट होनी चाहिए, ग्रेजुएशन की मार्कशीट होनी चाहिए, आर एस सी I T का सर्टिफिकेट होना चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, tenth twelfth, graduation, R S C I T caste certificate आपके पास होना चाहिए। ये सारे सर्टिफिकेट आपके पास होने चाहिए। इसके अलावा आपकी ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, ये सारे सर्टिफिकेट्स आपके पास होने चाहिए। इसके अलावा देखिए इसका जो आवेदन है वो किस मोड में आप इसका आवेदन जो है वो कर सकते हैं। तो ऑनलाइन मोड में, ऑनलाइन मोड में आप इस भर्ती के लिए जो आवेदन है वो कर सकते हैं। इसके अलावा इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो क्या है, R S M S S B dot Rajasthan dot G O V dot in पर जाकर आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों बहुत अच्छी ये वैकेंसी है और आज से ही इसके जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो गए हैं। 21 मार्च तक आप इसके फॉर्म भर सकते हैं और इसका जो एग्ज़ाम डेट है वो भी आ गई है। 13 जुलाई 2024 तक आप 13 जुलाई 2024 को इसका जो एग्ज़ाम है वो हेल्ड करवा दिया जाएगा। तो अगर आप एलिजिबल हैं तो फॉर्म ज़रूर भरें। तो दोस्तों कैसा लगा आपको वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ओके दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।